अगर आपक सरकारी नौकरी करना चाहरों सरकारी नौकरी की तहरी करना है तापके लिए जी एस जीके उतना ही महत्त पोन है जितना की सांसे जी हाँ, सरकारी नौकरी करने के लिए हम सभी को और आप सभी को GSGK गनाता तब तक बनाया रखना है जब तक अंतिरूप से सेलेक्शन ना हो जाए GSGK का जो दैरा है न, वो उसकी तैरी को भी पूरी नहीं होती और कोई ये पूछ ले कि वह है कि आपकी GSGK तैरी पूरी उजगी है तो इसका सिधा जवाब है कि नहीं क्योंकि अपने आपनी ये महासागर है कितना भी खांगा लिए लेकिन अगर सरकारी नौकरी की बात करें जहाँ भी सरकारी नौकरी की बात आती है वहाँ पर GSGK अपने आप आजाता है अब हर सरकारी नौकरी के शेलवस में आपको GSGK बिवीत किसी ने किसी रूप में बनज़ए चाहे आपको सरकारी से छक बनना हूँ चाहे आपको अधिकारी बनना हो चाहे आपको प्रिफेशर बनना हो सबी जगर GSGK की अपनी अलग और खुद की एक बड़ी भूंका नजार आती है आप लोग अगर तैरी कर रहे हैं हो सकता है इसमें आपके सामने भरती नहीं आ रहे हैं जब भरती नहीं आ रहे हैं तो आदमी टूड़ जाता है कि क्या पढ़ें कहां से पढ़ें लेकिन एक ऐसा समय होता है एक ऐसा डारकेज है जिसमें आप खुद को मजबूत कर सकते हैं और खुद को मजबूत करने का मतलब यहाँ पर है अपने GS को इस्ट्रॉंग करने का प्रयास करीड़ यूकि GS के जब भी बात करते हैं जिसमें कई भी से आते हैं इतिहास में तीनों इतिहास आते हैं प्राशीने तिहास मदिकलने तिहास आदनी भारत के तिहास आदुन भात के तिहास के साथ साथ भारती राष्टी अंदरोन भी कहीं कई अलग से पढ़ेने को मिलते हैं उनसे जूड़े प्रमुक पुस्तके हैं, प्रमुक पत्रिकाये हैं, उपन्यास हैं जो अजादी के समय जिनकी उप्योगी था हुई थी, जिनके राष्टे अंदरोन के समय, जिनके महतपुन भून भूंका थी साथी साथ भगोल की बात करते हैं, हम लोग बश्च्र का अभुब पढ़ते हैं, मान्चितर पढ़ते हैं मनों को बोल से प्रश्न जोला वरवर के अशकाल आ रहा है साती सात उसके बात जह हम बात करते हैं अर्शास्त की भारती अर्धिवस्ता है भारती अर्धिवस्ता जो अर्धिवस्ता उसके उधाना है क्या है तो अर्थिवरस्था के साथ साथ करेन का भी उसका जुड़ा हो जाता है फिर जब बात करते हैं समिधान की तो कोई राजिवरस्था के नाम से, पॉल्टी के नाम से, समिधान के नाम से, हमारी समिधान तो भारतिय शमिधान की भूमका भी अपने आप में महत्तपूर है एक ऐसा टॉपिक है जहां से एक ऐसा विसा है पर इच्छा कोई भी हो सवाल चरूर पूछा जाएगा तो भारतिय शमिधान को पूरा तैयर कलेजिए मतलब कुछ कड़ी ऐसे होते हैं जहां से प्रश्ण हर इसको भी आपको पढ़ना होगा क्योंकि आज कल जितने भी नौकरेयां लग रहे हैं उनके लिए कंपेटर ज्यान होना जरूरी है और कमपेटर के साथ इसलिए प्रहे पुछा जाता है और कोई भी सेक्टर हो इसे जिएस में भी उचुड़े जाते हैं उसके बाद दिवीत का कॉंसेप्ट आता है मतलब इस्टाटिक जीएस जीके तो इस्टाटिक जीएस जीकेगी भूमका भी उतनी है क्या कोई इसे चूटर राद करें बताएगा जो मैं अचानक से भूल गया हूँ तो उसको भी क इनको मिलाकर जीएस की एक पगडंडी त्यार होती है जिस पगडंडी पे चलकर एक ऐसी पुल तयार होती है जिससे चड़कर हम अपने सफलता रुपी नईया को पार कर सकते हैं जब भी सरकारी नौकरी की भारत आती है इसकी भूमका अपने आप महत्तर हो जाती है इसकी अब प्रदीन चाहित उसके लिए सबसे बेश्ट किताब लूसेंट है लूसेंट कस्ते तो कभी खतम नहीं हुआ है और एक एक और एक और एक और एक तीसरे तो तो तीनों चैटी की नीचोड को आपको पड़ते रहा ना होगा क्योंकि एंसे आटी से जो कॉंसेप्ट हो प को मिल जाएगा वैसे आप खुद से भी अपनी नोट्स बना सकते हैं उससे लेके बारत तक हिंदी वीडियम गरेजीं में दोनों मेडियम इंग्लिस में में आपको प्लब दो जाएगा उससे भी वड़ी बात है कि खुदकावी नोट्स आप बनाते चली इन सभी विश्यो सब्सक्राइब तरफ प्रिष्ण नहीं पूछा जाता है मिलान करनों सब्सक्राइब तो जो नए ट्रेंड दे सावाल चल रहा है उसको भी फोकस करना है थेयरी पे हमें अपनी मजबूत पकड़ बाना के निव जो हमारी वो है वो थेयरी है लेकिन सेलेक्शन जो लेना है वो हमें उसके करें अपनी अपनी आपको दिन बाए दिन प्रत दिन दे वेड़े को मजबूत करते हैं और अपने जो प्रिक्षा के तयार कर लिया तो जो परिक्षाओं की डेट आती है जैसे कि या वीडियो एक्जाम की कर रहे हैं तो तो GS का होता न वो डायरा जैसे पूछ लिया जाए कि भारते शम्धान की आत्मा और अबिटकर जीने का आता चाहे वो सम्धान का यह प्रश्ण है किसी भी परिच्छा की ताहरी कर रहे हैं अगर यह पूछा जा सकता है तो इसका मत बता सकते हैं पुछले जानुशेद 14 क्या है अनुशेद 15 क्या है तो जीए जीक है न इनकी कठना ही अस्तर बढ़ती है पुछिने का तरीका बदलता लेकिन सेल्बस क्रेटेरिया उसकी थियरी हमें साथ को उतना ही काम देगी चाहे वो श्रमिधान हो चाहे अर्थिब्योस पढ़ेंगे तो 539 हो जाएगी और अगर गलती से आपने पीशास के लिए पढ़ लिए तो 540 मों हो जाएगी ऐसा नहीं है जो पानिपत की प्रथम उद्धू है वो उसी टाइम पर होगी वाइडेट होगी चाहे इलनी में दुरगे से पढ़ें चाहे दुनिया किसी भी ज देने का प्रयाश करिए जो भी सजेशन चीए हम से लीजे औरों से लीजे तो कि बिना जीए जीए के चाहे आपके नईया पार हो जाए सरकाइब नोकरी मिले तो बड़ी मुश्केल है इस तरह हिंदी का भी अपना खुद का दायरा है हिंदी का भी क्रेटेश को पढ़ कर रिजिनिंग हो गया तो मैं कुछ चीज़े ऐसे जिस पर अपना कमांड बना के रखिए ताकि परिच्छा के समय इनको रिवीजन करने का समय आपको खाली मिले जितने समय लोग सेलबस पढ़े उतनी टाइम आप इन टॉपिकों को रिवीजन करें उमीद करते हैं आप मेरी विद दुरगेज के टेलिगराम पर आपको मिल जाता हैं मीद खालते हैं तो कि पर जुड़े रही हैं और अपनी तैरी करते हिए क्या हम लोग को signing को परिछाट क्लूपी के होगी यह जैसे पढ़ना शुरू करते हैं हर विश्य के अपनी दार है इतना मजबूत इतना बड़ा होता है कि कितना भी पढ़ते यह शेस नहीं होगा तो टीचर एक माधवसर की भूंका निवाता है वह यह बताता है कि यह पढ़ना यह नहीं पढ़ना इसी के लिए टीचर घुरत प जीचे आपके लिए कितना अहां कितना महत्यपूर है इसकी दयार आप खुद समझ सकते हैं अगर आपके मन में कोई प्रश्ण हो कोई सवाल हो कमेंट करें हम आपके लिए जीचे की फिर से निशुल क्लासे शुरू कर रहें अगर आपकी संख्या कम से कम 200 लोग हो जाते है तो मैं उन सभी के लिए जीचे के फिर से एक निशुल क्लासे शुरू करूँगा लेकिन 200 लोग इस वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और आपके लिए पाट्शाप गुरूप हम क्रेट कर देंगे जिस गुरूप के माध्याम साम लोग डेली एक दूसरे से कन्व कर गलत भी होते हैं तो हम वहीं पढ़ता है जम्धिए पढ़े रहेंगे तब हमश्केस का लिए शारी होती है। कौन से भी से आपको आसान लगता है आप भी कॉमेंट बॉक्स में जाएगा और हम भी आपके साथ हैं और हम आपके लिए जिए जिके की एक स्रीज शुरू करने जा रहे हैं कि वो वीडियो के लिए ब्यार से चक बढ़ती है इपीट सुपर्टेट वीडियो रेख ज्याम द दोसों की जंक्या हो जा रहे हैं तो आपके लिए एक निसुल्फ क्लाजे सुरू करेंगे जो आपके लिए पूरी दरसे निसुल्फ होगा और जहां पर हम जीए जीके की हर टॉपिक को बिशे वार जैसे इतिहाज भगोल स्वामिधान भारती अर्थ व्यवस्था तीनों पिज्ञान यूपी के लिए पढ़ रहा है तो यूपी के लिए पढ़ रहा है तो यूपी इस्पेशल भी उत्रा ही महत्त पूर है तो आप साथ तो दीजे हम आपके साथ देनेगे तयार हैं क्लास के टामिंग में समय से चुड़िये लोगों तक पहुचाईए और आगर आपका कोई फिडवाएक है कोई बात होता जवाब तो कॉमेंट बॉक्स करिएगा अपका कोई बेक्तिकत सवाल तो इस्टाग्राम उपने सवाल को सकते हैं उमीद करते हैं कि आप अपको सेलेक्शन नहीं मिल जाता क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस मच्छे लगते है अपको पढ़ाने के लिए तो आपका श्वागत है और अपने साथी मित्रों को जोड़कर रखेगा ये क्लासिस पूरी तरह से मेरी तरफ से इनिश्यल कोंगी लेकिन समय से समय तक जूड़े रहेगा कौन से पढ़ना है क्योंकि बहुत जगा आरसास तरह आपको पढ़ने को नहीं मिलता तो हम चाहिए तो आप अरसास तरह आपके लिए सुरू कर दें नोर्स के माद़न से ताकि कुछ टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है वही पढ़िए बागी करेंट के साथ मिला कर पढ़ेंगे करेंट तब पना करिए जब जिसकी पर इच्छा नजदीक है पहल लग जाएगे अब की बार एक सिट हमार आपका सपना तब पूरा होगा जब आप बहतर को पूरी बहतरीन तरीकेशे करेंगे क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस मच्छे लगते हैं खेत्म नहीं और आप एक रेस के घोड़े हैं और आपकी रेस हमेशा सेलेक्शन से थी जी एजी केगी एक सिरीज लेकर आना चाह रहा हूं अगर आप चाहेंगे अगर आप श्रामती देंगे रफशाब देंगे तो इस सिरीज काफी महत्तपुन होगी और उन सभी के लिए होगी जो अपने माबाब को सपना पूरा करना चाहते हैं बहुत धन्यवाद आपका ज